जैन आगम के अनुसार क्या है उचित और क्या है अनुचित, क्यों होता है हमारे कर्मों का प्रतिकूल प्रभाव, हमारा गलत आचरण क्यों बनता है हमारी सुख शांति में बाधक। जीवन के गूढ़ प्रश्नों और धार्मिक जिज्ञासाओं के सरल समाधान के लिए देखिए परम पूज्य तीर्थ रक्षक शिरोमणि वात्सल्य मूर्ति राष्ट्र संत आचार्य श्री 108 Viharsh Sagar Ji Maharaj के जिनवाणी चैनल पर प्रतिदिन रात्रि आठ बज के बीस मिनट पर प्रसारित होने वाले मंगल प्रवचन एवं प्रत्येक शनिवार और रविवार को प्रसारित होने वाला विशेष कार्यक्रम आखिर ऐसा क्यों। यदि आपके भी मन में कोई प्रश्न है, किसी भी प्रकार की जिज्ञासा है, तो आप भी कार्यक्रम के दौरान टीवी स्क्रीन पर फ्लैश होने वाले हमारे नंबर nine eight one eight double six three seven six five पर हमें व्हाट्सएप करें या अपनी जिज्ञासा एवं प्रश्न को हमारे पास टाइप करके भेजें। पूज्य आचार्य श्री जी द्वारा आपका मार्गदर्शन अवश्य किया जाएगा।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं दिगंबर जैन समाज, सामाजिक संसद इंदौर, कीर्ति स्तंभ, Digambar Jain social group federation Indore region, Shri Digambar Jain Panch Lashkari Goth trust, Modi ji की नसिया, बड़ा गणपति इंदौर।
प्राचीन श्री अग्रवाल दिगंबर जैन पंचायत रजिस्टर्ड धर्मपुरा दिल्ली। महामंत्री श्री विजेंद्र जैन, कोषाध्यक्ष श्री शेखर जैन, प्रधान श्री चक्रेश जैन, सचिव श्री नीरज जैन, मंदिर मैनेजर श्री पुनीत जैन।
ज्ञानावरणी क्या करती है? बुद्धि कुंद कर देती है। तुम अपने आप ऐसे निर्णय लोगे कि जो मकान 50 का था तुमने 70 में 80 में ले लिया, है ना। ऐसे टाइम में सामान खरीद लिया, पर तुम्हारा खरीदते ही वो नीचे चला गया, है ना। लो, ऐसी बुद्धि कर देगी। कौन ने कहा कुछ, कहा क्या कुछ? अपने एक कर्म ने अपना काम कर दिया। बेटा बेटा बहुत होशियार बन रहे थे, है ना। जो पार्टी अर्श पे थी एक रात में फर्श पे आ जाती है। किसने किया काम? ना कोई शत्रु आया, ना घर में कोई चोर आए, ना डाकू आए, ना किसी ने तुम्हें मारा पीटा, ना तलवार दिखाई, ना चाकू दिखाया, ना गन दिखाई। अपने आप बिन देखे ही काम कर दिया। उसका नाम ज्ञानावरणी कर दिया, कर दिया, हर लिया उसने। तो ऐसे 148 जो कर्म, कर्म प्रकृतियां हैं, ये बिना तुम्हें सं-, संकेत दिए, बिना तुम्हें सचेत किए अपना काम कर देती हैं। उसका तुम कुछ बिगाड़ भी नहीं सकते। पर इनसे बचने के लिए कि ये कभी सशक्त हों, कभी ये हिम्मत करके हमारे पास आएं, ये हमारा नुकसान करें, उनसे बचने के लिए तीन चीजें: देव, शास्त्र, गुरु। इन देव की आराधना करो, पर मूर्ति बोलती तो है नहीं, पर जो उनने बोला था वो इन ग्रंथों में है। तो इस ग्रंथ को पढ़ो स्वाध्याय के रूप में। हमें पढ़ने ही नहीं आता, हमारे पास टाइम ही नहीं है, तो कोई बात नहीं, गुरु के पास चले जाओ, ये पूरा शास्त्र पढ़ेंगे। पंडित जी के पास चले जाओ, ये पूरा शास्त्र पढ़ेंगे पढ़ेंगे और तुम्हें एक घंटे में प्रवचन के माध्यम से, स्वाध्याय के माध्यम से तुम्हें जैसे एक छोटे बच्चे को माँ जबरदस्ती करके और घुट्टी पिला देती है, घुट्टी पिला दी ना घुट्टी, ऐसे ये गुरु क्या करते हैं, अपना बच्चा समझ करके कि बेटा हंसा हंसा करके, और तुम्हें पता ही नहीं चलता है, और तुम्हारे टेटुआ जो है, जो तुम्हारा कंठ है, इसमें धीरे से वो जड़ी क्या कहते हैं, घुट्टी घुट्टी ज्ञान की पिला दे गुरुदेव, कट जाए। कहते नहीं कहते हो कि कर्म सारे कट जाएंगे, गुरुदेव ज्ञान की घुट्टी पिला दो। तो गुरु क्या करते हैं, उस एक घंटे में तो वे हंसा हंसा के मुंह खुलवा लेते हैं। अब माँ तो क्या करती है, बच्चे को घुट्टी पिलाने के लिए, अब बच्चा मुंह खोलता नहीं है, तो माँ क्या करती है, जान एक थप्पड़ मार देती है, हट, एक थप्पड़ मारा, अपने आप और डाली दवाई। तो माँ क्या करते हैं, हंसाया, हंसेंगे तो अपने आप मुंह खुलेगा, ले ले दवाई, घुट्टी ज्ञान की। जब ज्ञान की घुट्टी मुंह में जाएगी तो अंदर से क्या होगा, ज्ञान की डकार आएगी, ज्ञान की डकार। बोले माँ ने सही कहा था। जब तुम्हारा बेटा जो नौकर है ना, वो इंजीनियर, जब कभी अमेरिका से आएगा तो उसे देख के तुम्हें हमारी बात याद आएगी, ये नौकर आ गया, अपने आप याद आ जाएगी। तो, तो हम समझ जाएंगे घुट्टी काम कर रही है, है ना। क्या करेगी, माँ माँ ने सही कहा था, है ना, घुट्टी याद आएगी। बेटी जब तुम्हें जवाब देगी, नौकरी करती हूँ, थक जाती हूँ, तो मम्मी कहेगी सही कहा था माँ, नौकरानी बन गई जब से, घर में पानी उठा के नहीं पीती है, घर में इठलाती है, और ऑफिस में जाकर के वो टांग लेती बिल्ला, जैसे आपकी भाषा में क्या बोलती है, हाँ जो भी है, वो टांग लेती है ना, उसे टांगे बिना भी नहीं रह सकती ऑफिस में, जरूरी है, कंपलसरी है, वो टांग लेगी। और एक घंटी पहुंची कि तुम सर ने बुलाया है, भागी भागी आती है, लेट नहीं करती, देर नहीं करती। और तुम कह दो बेटा जल्दी आओ मंदिर आ जाओ जरा, तो नहीं आएगी, पर वहाँ सर ने बुलाया जल्दी पहुंच जाएगी, उन्हें मालूम है कि नौकरी चली जाएगी।
है ना। यहाँ तुम कहोगे तो टाइम पे टाइम आएगी और वहां पे जाके टाइम पे थम लगाएगी। उन्हें मालूम है कि थम नहीं लगा नौकरी निकल जाएंगी, है ना। सोचो, तो उस कंपनी ने पैसा फ्री का थोड़े दे रहे वो, तुम्हारी बेटी को तुम्हारे बेटे को पैकेज भले देते हैं पर नींबू जैसा निचोड़ लेते हैं, है ना। इसलिए जब बेटी नौकरी कर ले और देख लो उसकी नौकरी, और नौकरी करते करते इतना निचोड़ लेते हैं, इतना निचोड़ लेते हैं वो कि जब कभी शादी की उम्र आती है ना तो उसके मुंह पे देखो झर्रियां हो जाएंगी। पैंतीस साल की मोड़ी है, पैंतीस मोड़ी होती पैंतीस साल की क्या है? कैसी बात कर रहे हो, कौन सी दुनिया में ले रहे हो हैं? पैंतीस साल की लड़की कब होती है? लड़का पूरे बाल सफेद हो गए, गंजा हो गया, कोई पता शादी नहीं भाई, क्या कर रहे? नौकरी। सारे नौकरों की तो यही स्थिति होती है। नौकरों को कौन पूछता है? अरे मालिक होते तो, तो गंजे की भी शादी हो जाती, और मालिक होते तो हैं, क्योंकि ये लड़की वाले क्या देखते हैं, या तो मालदार हो या सरकारी नौकरी वाला हो, बताओ, या सरकारी नौकरी वाला हो तो कैसा भी हो, काला हो, कलूटा हो, गोरी लड़की, और कई पति, हमारे पति आए हैं, कहाँ हैं, देखा तो ऐसा लगा कोई विलेन आ रहा हो, कोई कौन है, हमारे वे हैं, लग रहे हैं। कहा देखो तो तुम्हारे मम्मी पापा ने सरकारी नौकरी है इनकी, हाँ नौकरी खा लो। नौकरानी को नौकरी मिले, नौकर की बीवी कौन कहलाती है, हैं बताओ? कहीं दमाद चाहिए, दमाद, अगर अच्छा कोई घर मिल जाए, अच्छा घर वाला मिल जाए, ये लड़का बहुत सुशील है, क्या करता है, दुकान पे बैठता है, हमें नहीं करना शादी। बोले क्या है, मालिक से नहीं करना भैया, नौकर की शादी मालिक से कैसे हो सकती है? नौकर चाहिए, नौकर, नौकर आने के लिए नौकर ढूंढ रहे हैं हम, जॉब वाला। बताओ, कोई बता रहा अभिषेक करता हो रोज, हमारे विजय सागर जी महाराज भी हैं नहीं कहना, इनकी भतीजी है, शादी की चर्चा हुई, एक लड़का बहुत सुंदर लड़का मिला। अब बेचारा तो पिताजी बड़े अच्छे से बता रहे हैं, रात को नहीं खाती है, आलू नहीं खाती है, प्याज नहीं खाती है, लहसुन नहीं खाती है, है ना। तो लड़का क्या कह रहा है, तो फिर आरिका बनाओ, शादी क्या कर रहे हैं बताओ। वो तो खुश होकर बता रहा था पिताजी, है ना, कि खुश हो जाएंगे कि ऐसी बहू मिलने वाली है, है ना। वो कह रहा हम नहीं करना शादी ऐसी, हमें तो ऐसी चाहिए, खाने पीने वाली चाहिए, है ना, जो अगर कभी कभी हम भी पी लें तो वो भी पी ले, कभी हम सिगरेट पिए तो वो भी पी ले, है ना, तो ऐसी चाहिए। और लड़की भी ऐसी चाहती है, हमें ऐसा लड़का नहीं चाहिए जो रोज अभिषेक करता हो, रोज पूजा करता हो, रोज आहार देता हो। तो जब रोज आहार देने जाता है तो फिर हमारा ध्यान कौन रखेगा? हमें नहीं करना शादी। हमें कैसे चाहिए? लफूटा, हैं? और क्या चाहिए? ऐसा लड़का ढूंढो मम्मी जो कैसा हो, निठल्ला, जिसके बाद टाइम ही टाइम हो, जब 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 मोबाइल लगाए और जान कैसी हो, ऐसा निठल्ला बच्चा चाहिए। अब जो जॉब कर रहा होगा वो कहाँ बेचारा मोबाइल लगा पाएगा, बार बार लगा पाएगा? निठल्ला बच्चा चाहिए, निठल्ला जो हमें बार बार झेलते ही रहे। हाँ, अरे भगवान, अरे भगवान, अरे भगवान, बार बार हमें रियलाइज कराता रहे हम बहुत प्यार करते हैं, हम बहुत प्यार करते हैं। ऐसा आदमी चाहिए तुम्हें, हैं? अरे ऐसा ढूंढो राजकुमार, ऐसा राजकुमार ढूंढो जिससे तुम्हारी शादी हो जाए तो दुनिया देख के कहे वाह राजकुमार तेरी राजकुमारी। ये कहे, ये ना कहे कि वाह रे नौकर तेरी नौकरानी, ऐसा ना कहे, है ना। इसलिए महानुभाव सूत्र क्या था? बोलो संक्लेशता मनसा मुक्ता। इस संक्लेशता को अपने दिमाग से निकालो जिससे कि हम अपनी आत्मा कल्याण कर सकें। बोलो महावीर भगवान की जय। महानुभाव, कल हम सबने कि अपने पुराने जो कर्म हैं, देखिए अब अब ये नहीं कहना कि जैनों के लिए ये बात कही है। बघेल साहब हमारे बीच में पधारे अभी जयपाल जी ना, क्या राजपाल जी, राजपाल जी, भगवान महावीर स्वामी ने पर्टिकुलर कोई भी संदेश खाली जैनों के लिए नहीं दिया, क्योंकि जैन धर्म जैनों के लिए नहीं है। जैन धर्म जो है दुनिया में जितने भी जीव हैं जिस जिस जाति के, उन सबके लिए जैन धर्म है। कभी भी महावीर स्वामी ने जैनों का उद्धार के लिए बात नहीं कही, क्योंकि जो भगवान होते हैं वो किसी व्यक्ति विशेष के नहीं होते, व्यक्ति बस व्यक्तिगत समाज के नहीं होते। यदि कोई भगवान कहे कि मैं व्यक्तिगत समाज का हूं तो फिर वो भगवान नहीं है। तो महावीर स्वामी तीन लोक के नाथ से, और तीन लोक के नाथ यानी तीन लोक पर शासन करने वाले, और तीन लोक के नाथ यानी सब लोग उनको चाहने वाले। और यही कारण है कि जो भी तीर्थंकर होते हैं उनके कभी आपने देखा हो जितनी भी प्रतिमाओं के दर्शन करते हो किसी भी क्षेत्र की, चाहे वो खड़गासन प्रतिमा हो चाहे पद्मासन प्रतिमा हो, आप देखते हैं उनकी चेस्ट पर एक फूल बना रहता है।
अब कई लोगों को मालूम होगा पर कई लोगों को नहीं मालूम होगा कि वो, क्योंकि भगवान के पैरों के नीचे एक चिन्ह होता है जो पहचान बनती है कि ये कौन से तीर्थंकर भगवान हैं। पर उनकी चेस्ट पर जो चिन्ह होता है वो श्री वत्स का चिन्ह होता है। क्या का चिन्ह होता है वो? श्री वत्स का। और श्री वत्स का चिन्ह होता है तो पूछा गया भगवान से ही कि ये चिन्ह का मतलब क्या है, इस श्री वत्स के चिन्ह का मतलब क्या है टोंगिया जी? तो उस चिन्ह का मतलब है बास, बस यानी वात्सल। तो ये वात्सल का प्रतीक है। क्या का प्रतीक है? हाथ जोड़ के बोलो, क्या का प्रतीक है? वात्सल का प्रतीक है। अब वात्सल का प्रतीक है तो भगवान तो माँ को छोड़ चुके, भगवान तो पिता को छोड़ चुके, भगवान तो अपनी बीवी थी उनको भी छोड़ चुके, अपने बच्चों को छोड़ चुके, क्योंकि भगवान का कोई परिवार नहीं होता है। ये ध्यान रखना, भगवान जब भगवान बनते हैं तो सारा विश्व, तीन लोक के रहने वाले जीव, है ना, सभी को वो अपनी प्रजा की, जैसे कि राजा प्रजा को अपना परिवार मानती है, ऐसे ही भगवान तीन लोक में रहने वाले प्राणी मात्र जीव को अपना परिवार मानती है। इसलिए भगवान बनने के पहले परिवार को छोड़ा जाता है। बोले अगर आपकी बीवी होगी तो हो सकता है फिर आप वो न्याय नहीं कर पाएंगे, आपके बच्चे होंगे तो आप न्याय नहीं कर पाएंगे, आपके पिताजी होंगे तो आप न्याय नहीं कर पाएंगे, इसलिए बीवी होगी, सबको छोड़ो। उसके बाद आप बिल्कुल संकल्प ले लो कि बस मेरा कोई नहीं है, अब सब कोई मेरे हैं, मेरा कोई नहीं है पर अब सब मेरे हैं, ये सोच के चलो, उसको भगवान की दर्जा दिया गया। सूर्य, सूर्य एक है, उसका परिवार है क्या? अकेला निकलता है, अकेला। और जब अकेला निकलता है तो उसका इतना तेज है कि सारे वर्ल्ड को प्रकाशित कर देता है, और उसके अंदर कोई भेदभाव भी नहीं है। एक कौम ऐसी है हिंदू समाज की जो सूर्य को जल देती है रोज। जैन समाज सूर्य को जल नहीं देती, मुस्लिम समाज सूर्य को जल नहीं देती, पर सूर्य कभी भेदभाव नहीं करता। करता है क्या कि जे जल तो देते ही नहीं हमको, इनको क्यों प्रकाश दें हम, और उनको अंधेरा रखो, इनके घर को अंधेरे में रखो, बिल्कुल इनके घर में इतना अंधेरा रहे कि इनके हेलोजन जलाना पड़े इनको, और लोग देख के समझ जाएं, देखो सूरज का चमत्कार, देखा इनने हमें नमस्तु नहीं किया, इनने हमको जल नहीं दिया, इनने हमको अर्घ नहीं चढ़ाया, हम प्रकाश नहीं देंगे। फिर वो सूर्य का का सूर्य इसलिए है कि उसको तुमसे कोई अपेक्षा नहीं।
भगवान वो है जिसे दुनिया से कोई अपेक्षा नहीं, ना नाम की, ना यश की, ना कीर्ति की, किसी कोई जरूरत नहीं, तभी तो वो भगवान है। और दुनिया में हम लोगों ने भगवान तो अभी भगवान में और देवी देवताओं में अभी हमको अंतर ही नहीं मालूम। हमने देवी देवताओं को भी भगवान के रूप में मान रखा है। देवी देवताओं को क्या कर रखा है, उनको ही भगवान मान लिया। और भगवान जैसी पूजा, भगवान जैसा सम्मान, भगवान जैसा सब कुछ उनको देना चालू कर दिया। और यही कारण है कि दुनिया परेशान ना, क्योंकि स्वाभाविक है देवी देवता पुत्र पुत्र ही होगा, पिता पिता, पिता पुत्र नहीं हो सकता पिताजी का, पुत्र पिता हो सकता है क्या, है ना। वो चाहे कितनी बुढ़ा हो जाए बेटा, पर उसके पिताजी के लिए वो बेटा ही है, है ना। जैसे ही भगवान भगवान हैं, तो इसलिए अपन देखें भगवान का कोई परिवार नहीं, पर भगवान सबके हैं। अब भगवान ऐसा नहीं कि महावीर भगवान हैं, राम हैं, हनुमान हैं, तो ये कहें कि नहीं मैं तो हिंदुओं का हूँ, नहीं नहीं भाई जैन लोग कोई पहुँच जाएं, हाँ नहीं, नहीं, भगवान यहाँ जाओ, हम तो जैनों, जैनों को नहीं मानते हम, है ना, हम तो सिर्फ हिंदुओं के हैं। या महावीर के पास कोई अब राज्यपाल जी आए हैं तो महाराज कहें कि सदाजी क्यों लुवा है भैया, हैं ये जैनों का स्थान है, यहाँ सदाजी का क्या काम। तो हम देखें नहीं, क्योंकि भगवान महावीर स्वामी ने कहा कि वसु, क्या कहते हैं, वसुधैव कुटुंबकम, ये पूरी वसुधा पर रहने वाले लोग हैं, वो कुटुंब है, कुटुंब एक परिवार है, एक परिवार की तरह है, इसलिए वो सबके बारे में सोचते हैं। इसलिए परमात्मा को अभी डबरा में, सोनागर के पास डबरा है, डबरा में एक जैन मंदिर है और जैन मंदिर के सामने एक सिख परिवार रहता है। अचानक रात को दो ढाई बजे उनकी माँ की बहुत तबीयत खराब हो गई। और जब तबीयत खराब हो गई तो उनको क्या सूझा, इतनी रात को दो ढाई बजे कहाँ जाएं भाग करके। तो उन्होंने क्या किया, तुरंत अपनी माँ को उठाया और जैन मंदिर में ला करके बिठा दिया। और वहाँ पर अब उन्होंने अपनी भाषा में, उनको नहीं मालूम था पूजा कैसे करते हैं, कैसे स्तुति करते हैं, पंजाबी थी वो तो, हाँ रोज देखती रहती थी कोई महाराज आ रहे हैं, जा रहे हैं, क्या हो रहा है ये। तो उन्होंने क्या किया, उठा करके रात को श्री पर चढ़ाया। और श्री पर ये माना था कि जैनों के यहाँ श्री पर चढ़ता है। अब उन्हें ये नहीं माना था कि जैन रात को चढ़ता है कि दिन को चढ़ता है, संकल्प विकल्प नहीं थे। उन्होंने श्री पर चढ़ाया और बोले भगवान अब आप ही रखवा ले हो।
आप ही देखो, है ना, ईश्वर ईश्वर में कोई भेद नहीं होता, है ना, आप भी ईश्वर हैं और हम आपके भक्त हैं। देखो, आप देखो सुबह वो माँ जो ऐसे उठा के लाए थे उसको, अपने पैरों से चल के चली गई। तो धर्म का कोई, धर्म की कोई जाति नहीं होती। मनुष्यों की जाति हो सकती है पर धर्म की कोई जाति नहीं होती। और अभी ये पर देखें ना, हमारे राज्यपाल जी बोल रहे थे कि हमारी वर्धमान साहब हमारे साथ मैं पड़ा हुआ हूँ।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे दिगंबर जैन समाज, सामाजिक संसद इंदौर, कीर्ति स्तंभ, Digambar Jain social group federation Indore region, Shri Digambar Jain Panch Lashkari Goth trust, Modi ji की नसिया, बड़ा गणपति, इंदौर।
प्राचीन श्री अग्रवाल दिगंबर जैन पंचायत रजिस्टर्ड धर्मपुरा, दिल्ली। महामंत्री श्री विजेंद्र जैन, कोषाध्यक्ष श्री शेखर जैन, प्रधान श्री चक्रेश जैन, सचिव श्री नीरज जैन, मंदिर मैनेजर श्री।